रॉम्नोमी जुलिस्पर पत्थराओं के बाद भड़की हिंसा के दोरान नालंदा में स्कूल को बन कर दिया गया था जिसके कारण पिछले एक अप्रेल से बच्चों की पढ़ाई बादी थी और आज जैसे ही दस वेक दिन स्कूल खोला गया तो छात्रों में खुशी का माहल देखा गया वहें सिक्षक भी काफी खुश दिखाए दे रहे थे हिंसा के बाद बहुत जल्दी जीले में शांती विवस्था कायम हो गई और लोग अमनचैन से जीने लगे हैं बता दे कि 31 मार्च को रॉम्नोमी जुलिस्पर पत्थराओं कर दिया गया था जिसके बाद द दो समुदायों के बीच हिंसा फैल गई थी और इसका सीधा असर बच्चों को सिक्षा पर पढ़ने लगा था जो भी जो बच्चों को अच्छा लग रहा है और हम लोगो बहुत मतलब इंतजार था एक बेचैनी थी कि यह जो शहर में जो भी दिस्टर्बेंस हुआ उसके वज़ा से हम लोगों के बच्चे काफी नुकसान में थे दो साल कोरोना की मार स्कूल सभी स्कूल ने जहला हैं बच्चों की पढ़ाई भी डिस्टर्ब हुई और ये अभी बेवज़ा एक इस तरह का मोहल होने से काफी लॉस हुआ हम लोगों से भी सभी आप लोग के माध्यम से ये रिक्वेस्ट होगा कि अब वो बच्चों को रिगुलर स्कूल भेजें कोई भी हेजिटेशन ना रखें और बच्चों को इन सब